नमस्कार, आप देख रहे हैं SBT News. पेश है सात मार्च सोमवार सुबह सवा छह बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। खाटू में बाबा श्याम का लक्खी मेला शुरू हो चुका है। पंद्रह मार्च तक चलने वाले मेले में देश भर से श्रद्धालु धोख लगाने के लिए आएंगे। मंदिर प्रबंधन का मानना है कि मेले के पहले दिन दर्शन करने के लिए भक्तों का आंकड़ा डेढ़ से दो लाख तक पहुंच गया। शुरू होने से पहले ही एक सप्ताह के दौरान वहीं तीन लाख से ज़्यादा भक्त मेला दर्शन कर चुके हैं। मेले में राजस्थान के अलावा दिल्ली, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, गुजरात, कोलकाता से भक्त पहुंच रहे हैं। इनमें कई भक्त ऐसे हैं जो पूरे मेले के दौरान खाटू में ही रहकर भक्तों की सेवा करेंगे। जापान में रह रहे प्रवासी राजस्थानी उद्यमियों ने कहा है कि मोदी सरकार की जन कल्याणकारी नीतियों से भारत हर क्षेत्र में बुनियादी एवं वैचारिक तौर पर मजबूती से विकास कर रहा है। वहीं मजबूत विदेश नीति से पूरी दुनिया में उसकी साख बढ़ी है। इन उद्यमियों ने भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर सतीश पूनिया के साथ भाजपा प्रवासी प्रकोष्ठ राजस्थान द्वारा जापान चैप्टर को लेकर आयोजित वर्चुअल बैठक में विभिन्न विषयों पर संवाद के दौरान ये बात कही। सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे युवाओं के लिए अच्छी खबर है। सात महीने में सात विभागों में लगभग सत्तर हजार से ज्यादा पदों पर भर्तियां की जाएंगी, जिसके लिए दसवीं पास से लेकर ग्रेजुएट अभ्यर्थी आवेदन कर सकेंगे। इनमें हिंदुस्तान पेट्रोलियम राजस्थान रिफाइनरी के छियालीस, कंप्यूटर अनुदेशक के दस हजार एक सौ सत्तावन, oil and natural gas corporation में चौबीस, भारतीय रेलवे में सात सौ छप्पन, राजस्थान में टीचर्स के छियालीस हजार पाँच सौ, इंडियन नेवी में एक हजार पाँच सौ इकतीस और राजस्थान पुलिस में कांस्टेबल के सतासठ पदों पर भर्ती निकाली गई है, जिसके लिए आवेदन की प्रक्रिया जारी है। आगरा का ताजमहल हो या पेरिस का आईफिल टावर, पीसा की झुकी हुई मीनार हो या फिर क्राइस्ट द रिडीमर की विशाल प्रतिमा, एक महीने बाद दुनिया के ये सारे अजूबे अजमेर में ही मिल जाएंगे। स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट के तहत ये सात अजूबों वाली इमारतों का निर्माण अजमेर में किया गया है। इसका कंस्ट्रक्शन करीब करीब पूरा हो चुका है। इन अजूबों को असली सात अजूबों की तरह हूबहू नकल करके बनाया गया है। आनासागर झील के किनारे करीब दस करोड़ की लागत से लगभग एक हेक्टेयर जमीन में इन अजूबों की रेप्लिका तैयार की गई है। दिल्ली मुंबई रेल मार्ग पर रविवार को सवाई माधोपुर से बयाना के बीच हाइट सबवे निर्माण कार्य के चलते करीब पाँच घंटे का मेगा ब्लॉक लिया गया। इस कारण ये मार्ग पूरी तरह से बंद रहा। इससे कई ट्रेनों का संचालन प्रभावित हुआ। वहीं जयपुर से चलकर बयाना की ओर जाने वाली गाड़ी संख्या एक नौ सात दो एक सवाई माधोपुर में ही शॉर्ट टर्मिनेट की गई। इस दौरान यात्रियों को काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ा। सवाई माधोपुर से बयाना के बीच क्रॉसिंग गेट संख्या एक सौ उनसठ तथा दो सौ तेरह के पास हाइट सबवे निर्माण कार्य के चलते करीब पाँच घंटे तक ट्रेनों का संचालन प्रभावित रहा।
बाघ संरक्षण एवं ग्रामीण विकास समिति के बैनर तले मिशन बीट प्लास्टिक रणथंभौर अभियान के तहत रणथंभौर नेशनल पार्क में स्थित विश्वविख्यात त्रिनेत्र गणेश मंदिर परिक्रमा मार्ग में जाने वाले श्रद्धालुओं को कपड़े के बैग वितरित किए गए और पॉलीथीन कैरी बैग का बहिष्कार करने की अपील की गई। इसी के साथ ही संस्था के सदस्यों ने प्लास्टिक व पॉलीथीन के दुष्परिणामों की जानकारी देकर लोगों को जागरूक भी किया। पूर्व सीएम vasundhara raje अपने जन्मदिन के दिन बूंदी जिले के केशवराय पाटन से देव दर्शन कर यात्रा शुरू करेंगे। 8 मार्च को vasundhara raje का जन्मदिन है। यहां 2 दिन रुककर कार्यकर्ताओं के बीच vasundhara raje अपना जन्मदिन मनाएंगी। vasundhara raje की देव दर्शन यात्रा का दूसरा फेज 8 मार्च से शुरू होगा। वो अपना जन्मदिन पाटन में भगवान केशवराय मंदिर के दर्शन करके मनाएंगी। इस दौरान दीपदान करेंगी और जनसभा को भी संबोधित करेंगी। शाम को 500 फीट लंबी चुनरी चंबल को चढ़ाई जाएगी और 1000 महिलाओं के साथ एक जैसी पोशाक में चंबल नदी में दीपदान करेंगे। रात्रि को वहीं जैन मंदिर कैंपस में विश्राम करेंगे। 9 मार्च को सवेरे 5 बजे सबसे पहले भगवान केशवराय जी के दर्शन कर मंगला आरती करेंगी। राजस्थान के सीकर जिले के दिनारपुरा गांव में श्रीमद् भागवत कथा ज्ञान यज्ञ का आयोजन 8 मार्च से होगा। नंदिनी गौशाला के संवर्धन के लिए ईश्वर सृष्टि सेवा ट्रस्ट मुंबई की ओर से आयोजित कथा यज्ञ 15 मार्च तक चलेगा, जिसमें कथावाचन काशी के प्रसिद्ध कथावाचक श्याम शास्त्री द्वारा किया जाएगा। भरतपुर जिले में बहुमंजिला इमारतों का निर्माण तो धड़ाधड़ हो रहा है, लेकिन इस पर लगने वाले सेस को वसूलने में श्रम विभाग फिसड्डी साबित हो रहा है। इसी का नतीजा है कि श्रमिक अपने हक से वंचित होते नजर आ रहे हैं। निर्माण कार्य कराने के लिए कुल निर्माण लागत का 1% सेस श्रम विभाग को देना होता है। अब हालात ये हैं कि भवन स्वामी तो सेस दे रहे हैं, श्रम विभाग भी मैन पावर के अभाव में भवन मालिकों से सेस वसूलने में नाकाम नजर आ रहा है। राजस्थान में रीट परीक्षा में धांधली को लेकर भाजपा की सीबीआई जांच की मांग अब मंद पड़ गई है। भाजपा ने सदन में बजट से पहले तक इस मांग को लेकर हंगामा किया, मगर सरकार नहीं झुकी तो विपक्ष के तेवर नरम पड़ गए। ऐसे में भाजपा सरकार को घेरने के लिए नई कार्य योजना तैयार कर रही है। पार्टी सूत्रों की माने तो सरकार ने रीट मामले की सीबीआई जांच से साफ इनकार कर दिया है। विपक्ष यानी भाजपा ने सड़क से लेकर सदन तक खूब दबाव बनाया, मगर सरकार नहीं झुकी। इस पर तय किया गया कि फिलहाल मुद्दे को यहीं छोड़ दिया जाए। हालांकि समय-समय पर इस मुद्दे को हवा दी जाएगी। उत्तर पश्चिम रेलवे आज 7 मार्च से एक बार फिर 18 ट्रेनों के शेड्यूल में बदलाव करने जा रहा है। रेलवे प्रशासन की ओर से जोधपुर मंडल के डेगाना फुलेरा रेलखंड में दोहरीकरण का कार्य किया जा रहा है। इसके कारण बोरावड़ कुचामन स्टेशनों के मध्य नॉन इंटरलॉकिंग का कार्य चल रहा है। इसके चलते इस मंडल में रेल यातायात प्रभावित रहेगा। नॉन इंटरलॉकिंग के इस कार्य के कारण कुल 18 ट्रेनों पर प्रभाव पड़ेगा। इसमें जोधपुर भोपाल और भोपाल जोधपुर ट्रेन 7 से 17 मार्च तक पूरी तरह रद्द रहेगी। इसके अलावा 4 ट्रेनों को आंशिक तौर पर रद्द किया जा रहा है। वहीं 12 ट्रेनों का रूट बदला जा रहा है।
स्वायत्त शासन मंत्री शांति धारीवाल ने रविवार को कोटा के एमबीएस अस्पताल परिसर में राजकीय स्कूल ऑफ नर्सिंग के द्वितीय फेज के भवन का शिलान्यास किया। जी प्लस फोर भवन के निर्माण पर 470 करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। इसके बनने से 180 अतिरिक्त विद्यार्थियों को अध्ययन की सुविधा मिल सकेगी। इसका निर्माण कार्य दिसंबर 2022 तक पूरा कर लिया जाएगा। साथ ही नर्सिंग कॉलेज के विद्यार्थियों के लिए नवीन हॉस्टल का निर्माण भी कराया जाएगा, जिसके लिए राज्य सरकार ने 408 लाख रुपए स्वीकृत कर दिए हैं। झालावाड़ जिले में उपभोक्ता पखवाड़े में भी राशन की दुकानें नहीं खुलने से लोगों को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। रविवार को जिले में 600 में से करीब 250 दुकानों पर ताले लटके रहे। विभाग की ओर से दुकानों की जांच नहीं करने से राशन विक्रेता मनमानी करते हैं। जानकारों का कहना है कि जिले में रसद विभाग के आठ निरीक्षकों में छह निरीक्षकों के पद रिक्त हैं। ऐसे में समय समय पर दुकानों की जांच नहीं होती है। दौसा जिला अभिभाषक संघ का शपथ ग्रहण समारोह रविवार को डीजे कोर्ट परिसर में आयोजित किया गया, जिसमें राजस्थान हाईकोर्ट के जस्टिस प्रकाश गुप्ता मुख्य अतिथि रहे। वहीं DJ Puranmal Sharma, Rajasthan bar council के सदस्य संजय शर्मा, एसपी अनिल बेनीवाल समेत कई न्यायिक अधिकारी मौजूद रहे। अभिभाषण संघ के अध्यक्ष अवधेश शर्मा व अधिवक्ताओं ने जस्टिस प्रकाश गुप्ता का राजस्थानी परंपरा से साफा व माला पहनाकर स्वागत किया। राजस्थान में मौसम एक बार फिर से बदलना शुरू हो गया है। नए पश्चिमी विक्षोभ के सक्रिय होने के साथ ही जयपुर समेत प्रदेश के 11 जिलों को बादल आगोश में लेने लगे हैं। मौसम विभाग के अनुसार अगले बहत्तर घंटों में इन जिलों में बारिश की संभावना है। उधर बादल के कारण प्रदेश के तापमान में एक से दो डिग्री सेल्सियस तक की गिरावट दर्ज की गई है। जयपुर मौसम केंद्र के मुताबिक नए सिस्टम का असर आज सात मार्च से शुरू होगा। ये नौ मार्च तक बरकरार रह सकता है। इसके कारण अजमेर, भीलवाड़ा, बूंदी, राजसमंद, चित्तौड़गढ़, उदयपुर, प्रतापगढ़, डूंगरपुर, बांसवाड़ा के अलावा उत्तर पश्चिमी जिले गंगानगर, हनुमानगढ़ में बारिश हो सकती है। आठ मार्च को इसका असर उदयपुर, भीलवाड़ा, राजसमंद और चित्तौड़गढ़ एरिया में देखने को मिलेगा। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
SBT News के और भी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।